नमस्कार दोस्तों, मैं इसके मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने study channel BA online classes में। दोस्तों आज history entrance exam practice set number दो है, जिसमें हम महत्वपूर्ण क्वेश्चन को देखेंगे और यह प्रैक्टिस सेट सिंधु सभ्यता पर बेस्ड है। जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, लोथल गोदीवाड़ा एक नहर के जरिए किस नदी से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है? ऑप्शन नंबर ए है नर्मदा, ऑप्शन नंबर बी है धीमा, ऑप्शन नंबर सी है भोगवा और ऑप्शन नंबर सी है ताप्ती। तो इसमें सही जवाब कौन सा होगा दोस्तों? Option number C Bhogwa. Lothal कहाँ पर स्थित है? तो यह गुजरात में स्थित है। और यहाँ पर गोतीवाड़ा मतलब आप समझ सकते हैं ये पोर्ट टाइप में है और इस पोर्ट को जो है भोगवा नदी से जोड़ा गया था ताकि जहाज उस नदी से होते हुए यहाँ पोर्ट तक आए और यहाँ से सामान की लोडिंग और अनलोडिंग की जा सके। इसी के साथ हम अपने क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो है, निम्नलिखित में से किस हड़प्पा नगर में घरों के दरवाजे मुख्य सड़क पर खुलते थे? ऑप्शन नंबर ए है लोथल, ऑप्शन नंबर बी है चन्हूदड़ो, ऑप्शन नंबर सी है बनावली, ऑप्शन नंबर डी है सुरकोटड़ा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों? Option number A Lothal. जैसे कि आप सभी जानते हैं, नगर सभ्यता नगर नियोजन में आपको पढ़ाया गया है कि हड़प्पा के सभी मकानों के दरवाजे मुख्य सड़कों को ओर न खुल करके बल्कि जो यहाँ से संबंधित गलियाँ थीं उन पर खुला करती थी। किंतु लोखा लोथल एक ऐसा मात्र नगर है जहाँ पर कुछ ऐसे भी मकानों के साक्ष्य पाए गए हैं जिनके दरवाजे गलियों की तरफ नहीं खुल करके मेन सड़क की तरफ खुलते हैं। और इसी के साथ हम अपने क्वेश्चन नंबर आगे बढ़ते हैं। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर तीन, अधिकांश हड़प्पाई मृदभांड थे बहुरंगी, काले चित्रित, लाल चित्रित, सादे। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी, अधिकांश जो मृदभांड थे वो सादे थे, जबकि यहाँ पे लाल और भूरे रंग के भी मृदभांड पाए गए हैं जिन पे काले रंग की चित्रकारी की जाती थी। लेकिन जो अधिकतम मृदभांड पाए गए हैं वह कैसे पाए गए हैं? वह सादे पाए गए हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सी धातु विश्व में सर्वप्रथम भारत में प्रकट हुई है? यानी कि कौन सी ऐसी धातु है जो विश्व में सबसे पहले यूज में भारत में आई है? ऑप्शन नंबर ए है तांबा, ऑप्शन नंबर बी सोना, ऑप्शन नंबर सी टीना, ऑप्शन नंबर डी चांदी। तो कौन सी वह धातु है दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी सही है, चांदी। यह एक ऐसी धातु है तो सबसे पहले इसके उदय या उसके उपयोग की जो हमें साक्ष्य मिलते हैं वह भारत में मिलते हैं और किस सभ्यता के अंतर्गत मिलते हैं? सिंधु घाटी सभ्यता के अंतर्गत मिलते हैं। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थल से एक गैंडे के वास्तविक अवशेष मिले हुए हैं? निम्नलिखित से किस स्थल से एक गैंडे के वास्तविक अवशेष मिले हैं? जैसे कि आप सभी जानते होंगे कई ताम्रपट्टिकाएँ।
और कई मोहरों पर गैंडे के चित्र पाए गए हैं। लेकिन यदि हम वास्तविक गैंडे के अवशेष की बात करें तो वह पाया गया है आमरी से। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए आमरी। अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा, पुरातत्वविद को केवल एक सिंधु स्थल पर मध्य नगर मिला है जो नगर, दुर्ग और निचले नगर से भिन्न है, यह स्थल है। तो क्वेश्चन को समझने के प्रयास करिए। जैसे कि आप सभी को पता होगा कि सिंधु सभ्यता के जितने भी नगर पाए गए हैं वो अधिकतर नगर दो पार्ट में बटे होते थे, जहाँ पर एक साइड क्या होता था, एक साइड पर उच्च नगर होता था, एक साइड पर निचला नगर होता था। जो ऊपरी नगर होता था वह दुर्ग होता था और निचला नगर जो होता था वो आम जनता के निवास स्थल के रूप में जानता था। ऑप्शन नंबर ए है इसमें सुरकोटदड़ा, ऑप्शन नंबर बी है अहमदाबाद, ऑप्शन नंबर सी है धौलावीरा, ऑप्शन नंबर डी है लोथल। तो सही जवाब कौन सा होगा दोस्तों? Option number D Lothal. तो वहाँ लोथल में एक ऐसा मतलब ऐसे नगर का साक्ष्य मिले हैं जहाँ पर नगर दो हिस्सों में न डिवाइड होकर के बल्कि तीन हिस्सों में डिवाइड हो गया है, ऊपरी हिस्सा, निचला हिस्सा एवं मध्य हिस्सा। इसी के साथ हम अपने क्वेश्चन नंबर अगले सेवन के साथ आगे बढ़ते हैं। हड़प्पा में मृदभांड कई प्रकार से सजाया जाता था, निम्नलिखित में से कौन से उन प्रकार से नहीं हैं? तो क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है दोस्तों, हड़प्पा में जो मृदभांड बनाए जाते थे, मृदभांडों के ऊपर कई प्रकार की सजावट की जाती थी। या सजावट किस रंग से की जाती थी? काले रंग से की जाती थी। तो इसमें कौन कौन से चित्र छापे जाते थे? जैसे कि मानव चित्र, पशु पक्षी, सर्प एवं मछलियों के चित्र, छकड़ा, नाव आदि के चित्र, ज्यामितीय आकृतियाँ। तो इसमें कौन सा हमें बताना है सही जवाब कि कौन से प्रकार के चित्र नहीं छापे जाते थे। तो इसमें सही जवाब क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी, छकड़ा, नाव आदि के चित्र मृदभांडों पर नहीं उद्घृत किए जाते थे। ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर आठ है हमारा दोस्तों, पकाई गई ईंटों से निर्मित, सॉरी यहाँ पे ईंटें ईंटें यहाँ पे मिसिंग है, पकाई गई ईंटों से निर्मित एक डैकयार्ड जिसे एक नहर के माध्यम से खंभत की खाड़ी के साथ जोड़ा गया है, निम्नलिखित में किस स्थान पर खोजा गया है? ऑप्शन नंबर ए है सुतकोंडोर, ऑप्शन नंबर बी है लोथल, ऑप्शन नंबर सी है चन्हूदड़ो, ऑप्शन नंबर डी है आमरी। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? Option number B. Option number B में एक ऐसा डॉकयार्ड बनाया गया है जिसे खंभत की खाड़ी से कनेक्ट किया गया है और यह कहाँ पे मिला है दोस्तों? लोथल में। लोथल कहाँ पर स्थित है? भारत के गुजरात में स्थित है। तो क्वेश्चन नंबर नौ है हमारा, सिंधु घाटी सभ्यता के सभी स्थलों पर सर्वमान विशेषताएं क्या थी? यानी कि हमें ऐसे बार विशेषताओं के बारे में बताता है, बनाना है जो लगभग लगभग सभी पूरा स्थलों पर समान रूप से पाई जाती थी।
ऑप्शन नंबर ए है भवन, नगर योजना और सौदा प्रणाली। ऑप्शन नंबर बी है जलवायु, वनस्पति, जीव जंतु और कृत्रिम सिंचाई। ऑप्शन नंबर सी है मरुभूमि, नदियाँ एवं प्राणी विज्ञान की विशेषताएं। ऑप्शन नंबर डी है पकाई गई ईंटों के और मिट्टी के बर्तनों का। तो इसमें कौन सा तो ऑप्शन सही होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर इसमें डी सही होगा। पकाई गई ईंटों, मिट्टी से बने बर्तन, उपयोग तथा विस्तृत जल निकास विकास प्रणाली और दलदल तथा जंगली जानवरों का पाया जाना लगभग लगभग सभी पुरास्थलों पर सामान्य बात देखीय रूप से दिखाई दी है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है हमारा, पूर्ण विकसित हड़प्पा सभ्यता लगभग कितनी शताब्दी तक जीवित रही है? अर्थात कि एक आरंभिक काल से विकास से देखा जाए और जब तक पूर्ण विकास होता है, पूर्ण विकास से लेकर के पूर्ण विकसित हड़प्पा सभ्यता अपने कितने शताब्दियों तक जीवित रही है। इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसमें सही ऑप्शन होगा चार, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। स्वतंत्र भारत में सर्वाधिक संख्या में हड़प्पा पुरास्थलों की खोज किस प्रांत में की गई है? तो क्या कहा गया है? देखिए, जब भारत स्वतंत्र नहीं हुआ था, पाकिस्तान का निर्माण नहीं हुआ था, इससे पहले जितनी भी साइटें खोजी गई हों लगभग लगभग सभी भारत के अंतर्गत आते हैं। और यह ज़्यादातर साइटें किस हिस्से में थी या पाकिस्तान के सिंध और पंजाब के हिस्से में खोजी गई थी। लेकिन क्वेश्चन हमारा पूछ रहा है कि स्वतंत्रता के पश्चात भारत के किस स्थल से या किस प्रांत से सबसे ज़्यादा पूरा स्थल सिंधु सभ्यता के प्राप्त हैं। इसमें हमारा ऑप्शन नंबर ए है Uttar Pradesh, option number B है पंजाब और हरियाणा, ऑप्शन नंबर सी है गुजरात और ऑप्शन नंबर डी है राजस्थान। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों? Option number C Gujarat. और इसके साथ हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अभी हाल में ही खोदे गए किस स्थान से हड़प्पा कालीन बस्तियों के तीन चरण हड़प्पा पूर्व, हड़प्पा और परावर्ती हड़प्पा पाए गए हैं? ऑप्शन नंबर बी ए है रोजदी, ऑप्शन नंबर बी है बीसलपुर, ऑप्शन नंबर सी है सुरकोटदड़ा, ऑप्शन नंबर डी है उपयुक्त सभी। तो सही जवाब क्या होगा दोस्तों? उपयुक्त सभी। ये जो तीनों हैं यहाँ से ऐसे साक्ष्य मिले हैं, यहाँ पर हड़प्पा पूर्व और हड़प्पा कालीन तथा हड़प्पा के पश्चात के भी बस्तियों के स्थल पाए गए हैं। क्वेश्चन नंबर बारह हमारा, सिंधु घाटी के लोग संभवतः किस प्रसाधन एवं श्रृंगार सामग्री की जानकारी नहीं थी? मतलब कि सिंधु घाटी के लोग ऐसे किस वस्तु के बारे में नहीं जानते थे और कौन सी वस्तु? श्रृंगार और प्रसाधन। प्रसाधन मतलब साज सज्जा का। ऑप्शन नंबर ए है ताम्र दर्पण, ऑप्शन नंबर बी है हाथी दांत की कंघी, ऑप्शन नंबर सी है सुरमा लगाने की कलाई, ऑप्शन नंबर डी है केस रंग रोगन। तो इसमें कौन सा सही होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी रंग रोगन। यानी कि रंग रोगन एक ऐसा मतलब प्रणा सॉरी एक ऐसी क्रिया है जो सिंधु घाटी में जिसके साक्ष्य देखने को हमें नहीं मिलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थान से अनुष्ठानिक स्नानागारों के निकट अग्निवेदियों की कतारें मिलती हैं? क्वेश्चन क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से किस स्थान से अनुष्ठानिक यानी कि पूजा पाठ या धर्म कर्मकांडों से संबंधित स्नानागारों के निकट अग्निवेदियाँ, अग्निवेदियाँ माने हवन कुंड मिलती हैं? मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, कालीबंगा, लोथल। तो सही जवाब क्या होगा दोस्तों? कालीबंगा। कालीबंगा एक ऐसा स्थल है जहाँ पर हमें स्नानागार के समक्ष ऐसे कतार में कई सारी अग्निवेदिकाएँ देखने को मिलती हैं। और ऐसे अलग से भी क्वेश्चन बनता है कि ऐसा कौन सा क्षेत्र है जहाँ से हमें अग्नि वेदिकाओं के साक्ष्य मिले हैं। और कालीबंगा कहाँ पर स्थित है? तो यह राजस्थान में स्थित एक साइट है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस विषय के क्षेत्र में हड़प्पा कालीन सभ्यता में भिन्नता पाई जाती है? नगर योजना, ईंटों का आकार, बाट एवं माप प्रणाली, घरों का आकार। मतलब कहा गया है कि ऐसा कौन सा विशेषता है जो अन्य हड़प्पाई कालीन यानी हड़प्पा समकालीन अन्य सभ्यताएं थी उनसे भिन्नता पाई जाती है। तो उसमें क्या है? घरों का आकार। और घरों का आकार में भिन्नता सिर्फ अन्य समकालीन सभ्यताओं से ही नहीं अपितु वहाँ के खुद के पुरास्थलों में देखने को मिलते हैं, जैसे कि कालीबंगा और हड़प्पा के नगर विन्यास में काफ़ी अंतर है, यहाँ पे नगर नियोजन में काफ़ी अंतर है, ईंटों के प्रयोग में अंतर दिखाई देते हैं। और इसी के साथ आज हम अपने अंतिम क्वेश्चन या फिर यानी फिफ्टीन क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। लोथल और चन्हुदड़ों का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्योग क्या था? ऑप्शन क्या, क्वेश्चन क्या है दोस्तों? लोथल और चन्हुदड़ों का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्योग क्या था? नंबर एक ऑप्शन है जहाज निर्माण, ऑप्शन नंबर बी है मनका उत्पादन उद्योग, ऑप्शन नंबर सी है हथकरघा वस्त्र उद्योग, ऑप्शन नंबर डी है धातु कर्म उद्योग। तो कौन सा सही होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी मनका उत्पादन उद्योग। इसी के साथ आज हमारा सिंधु सभ्यता को प्रैक्टिस सेट नंबर सेकंड समाप्त हुआ और यह सिंधु सभ्यता पे बेस्ड था। जो प्रैक्टिस सेट नंबर थर्ड आएगा हमारा वो वैदिक काल पे बेस्ड होगा। आपको कमेंट करके बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही रहे हैं या आपको कितने क्वेश्चन की जानकारी पहले से रही है। और यहाँ क्वेश्चनों के पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल BA online classes में मिल जाएंगे, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी जाएगी। अगले प्रैक्टिस सेट के में कल मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।